Hi friends, welcome back. तो आज हम बात करने वाले हैं सीएससी के द्वारा लॉन्च की गई नई मुहिम के बारे में, जो कि है कोविड की वैक्सीनेशन की मुहिम। आप में से काफ़ी सारे वीएलई भाइयों को ये पता होगा कि अब पोर्टल के माध्यम से ही हम सब काफ़ी सारे अपने गाँव वालों को रजिस्टर कर सकते हैं वैक्सीनेशन के लिए, और इसके बारे में पूरी जानकारी मैं दूंगी। काफ़ी सारे वीएलई भाई ये जानना चाहते हैं कि इसमें पर रजिस्ट्रेशन पे कितना कमीशन मिलेगा, प्रोसेस क्या होने वाला है, और गवर्नमेंट की जो वेबसाइट है उससे अगर रजिस्ट्रेशन करते हैं और सीएससी की रजिस्ट्रे सीएससी की वेबसाइट से रजिस्ट्रेशन करते हैं तो दोनों में क्या अंतर होगा। साथ ही साथ काफ़ी सारे लोग ये भी बोल रहे हैं कि क्या दोनों में सेंटर्स जो है और वैक्सीन जो है वो क्या अलग-अलग होंगे। तो इसके बारे में मैं इन डिटेल आपको सारी चीज़ें बताऊंगी। यहाँ पे मैं प्रोसेस नहीं बताने वाली हूँ क्योंकि त्यागी सर ने खुद एक वेबिनार करके इसकी पूरी प्रोसेस बताई है और काफ़ी सारे ऐसे वीडियोस भी हैं जहाँ पे रजिस्ट्रेशन करके प्रोसेस बताया गया है। तो मैं दूसरी सारी जानकारियाँ इस वीडियो के माध्यम से देने वाली हूँ। शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आते हैं तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं और इसी तरह के वीडियो दूसरों तक पहुँचाने के लिए आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर सकते हैं। तो अगर आप त्यागी सर को TWITTER पर फॉलो करते हैं तो अभी सिर्फ एक ही चीज़ छाई हुई है, कोविन, विनिंग ओवर कोविड नाइन्टीन। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि CoWIN dot C S C cloud dot in slash home पे अगर आप जाएंगे तो आप यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो ये किसी एक वीएलई भाई ने शेयर किया था और वही प्रोसेस मैं आपको दिखा रही हूँ यहाँ पे। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं हम कि क्या अगर हम गवर्नमेंट की वेबसाइट्स पे जाते हैं और तब रजिस्ट्रेशन करते हैं और अगर सीएससी की वेबसाइट के ज़रिए रजिस्ट्रेशन करते हैं तो क्या सेंटर्स अलग होंगे? तो जी नहीं, सेंटर्स बिल्कुल भी अलग नहीं होंगे। जिस तरह से गवर्नमेंट की वेबसाइट्स पे स्लॉट दिया जा रहा है और आपको रैंडमली ही असाइन किया जाता है, उसी तरह से सीएससी पोर्टल के ज़रिए भी आपको स्लॉट्स मिलेंगे और सेंटर्स दिखाई देंगे। वैक्सीन भी आपको जिस तरह से गवर्नमेंट की वेबसाइट पे अलग-अलग वैक्सीन्स के ऑप्शंस मिलते हैं, उसी तरह से सीएससी की वेबसाइट पे भी आपको इसी तरह के ऑप्शन मिलेंगे। बेसिकली किया ये गया है कि गवर्नमेंट की जो वेबसाइट है उसे सीएससी पोर्टल पे इंटीग्रेट कर दिया गया है, तो हमें कोई अलग से पोर्टल नहीं दिया जा रहा है, बस दोनों को मर्ज कर दिया गया है पोर्टल को, और अब सीएससी पोर्टल पे भी ये रजिस्ट्रेशन किया जाएगा। तो इसमें कोई ऐसी बात नहीं है कि सीएससी के ज़रिए कोई अलग से काम हो रहा है, बस ये इंटीग्रेशन किया गया है। अब दूसरा अहम सवाल ये है कि क्या आप इसके लिए कोई कमीशन कमा पाएंगे या फिर क्या आप कोई चार्ज ले सकते हैं अपने ग्राहकों से। तो सबसे पहली बात ये कि ये एक ऐसा काम है जिसके लिए आपको चार्ज लेना भी नहीं चाहिए। हाँ, मैं सीएससी से ये ज़रूर उम्मीद रखती थी कि अगर इस तरह का कोई काम सीएससी वीएलई भाइयों को देता है जो काफ़ी चुनौतीपूर्ण तो होगा ही, इसमें खतरा भी बहुत ज़्यादा है क्योंकि बहुत सारे लोग आएंगे और आप फ्री में इस तरह का काम करते हैं तो फ्री काम करने से पेट तो नहीं भरता है। तो भले ही हम ग्राहक से कुछ ना लें, लेकिन सीएससी को इस पर कुछ ना कुछ कमीशन ज़रूर देनी चाहिए थी। ज़्यादा ना नहीं भी देते तो कम से कम बीस रुपये तक का कमीशन तो सीएससी ज़रूर दे सकती थी। लेकिन यहाँ पे आपको ना तो सीएससी की तरफ से कोई कमीशन मिलेगा, ना ही आप ग्राहक से एक रुपया भी इसमें कमीशन ले सकते हैं। और जैसा कि आप सब ये भी जानते हैं कि गवर्नमेंट वेबसाइट पे फ्री में ही सारी चीज़ें रजिस्ट्रेशन वगैरह हो जाती हैं, लेकिन फिर भी सीएससी को ये अधिकार और सीएससी को ये काम इसलिए दिया गया है क्योंकि ग्रामीण क्षेत्रों में लोग इतने ज़्यादा यूज़र फ्रेंडली वेबसाइट्स पे भी अपना रजिस्ट्रेशन नहीं कर पाते हैं, उनको समझ नहीं आता है कि किस तरह से वो अपना खुद का रजिस्ट्रेशन करें। और जब उनको एक ऐसा इंटरफेस मिलता है, जब ऐसा सपोर्ट सिस्टम मिलता है जहाँ पे कोई उनकी मदद कर पाता है, तो वो रजिस्ट्रेशन कर पाते हैं। यहाँ पे त्यागी सर ने जो वेबिनार किया था उसमें ये भी बताया था कि वो ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि आप लोगों को जागरूक करें कि वो वैक्सीनेशन लें और अगर ज़रूरत पड़े, ज़्यादा लोग हैं तो आप उनको सेंटर पे भी ले जाएं। तो ये सारी चीज़ें त्यागी सर ने वेबिनार पे बताया था। अगर आपने वो वेबिनार नहीं देखी है तो आप ज़रूर देख सकते हैं, फेसबुक पे वो अवेलेबल है। एक बहुत ज़रूरी बात इसके अंदर ये है कि त्यागी सर का कहना है कि आप सबसे पहले खुद का रजिस्ट्रेशन करें, खुद वैक्सीनेशन लें, अपने परिवार वालों को, मित्रों को करें, ताकि लोगों को भी ये महसूस हो कि वैक्सीन लेना सेफ है, क्योंकि इससे जुड़े बहुत सारे मिस इंटरप्रिटेशन हैं और लोग काफ़ी डर रहे हैं इसके साइड इफ़ेक्ट्स की वजह से। तो अभी आने वाले कुछ दिनों में सीएससी की तरफ से भी बहुत सारे ऐसा वेबिनार होने वाला है जहां पे लोगों को एजुकेट किया जाएगा कि किस तरह के साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं और किस तरह के साइड इफ़ेक्ट्स नहीं हो सकते हैं। एक मिसकंसेप्शन ये भी है कि एक मोबाइल नंबर पे सिर्फ एक ही रजिस्ट्रेशन हो सकता है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। एक मोबाइल नंबर पे आप चार रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, क्योंकि ग्रामीण क्षेत्रों में हर परिवार वाले के पास मोबाइल नहीं होता है, तो एक नंबर पे चार रजिस्ट्रेशन होंगे, लेकिन सबका अपना अपना कोई आई कार्ड ज़रूर होना चाहिए, जैसे कि वो आधार कार्ड यूज़ कर सकते हैं, डीएल यूज़ कर सकते हैं, तो गवर्नमेंट अप्रूव्ड कोई भी डॉक्यूमेंट यूज़ कर सकते हैं। और आपको उनको बताना पड़ेगा कि जो भी डॉक्यूमेंट वो दे रहे हैं उसका नंबर आप जब एंटर करते हैं पोर्टल पे तो उसी डॉक्यूमेंट को वैक्सीनेशन के टाइम उनको अपने साथ लेके जाना पड़ेगा। साथ ही साथ ये भी बता दूं मैं कि जो भी मोबाइल नंबर वो दे रहे हैं उस पर एक ओटीपी आता है और तभी ये रजिस्ट्रेशन करा पाते हैं आप। और जब वैक्सीन लेने जाएंगे वो लोग तब भी उनको ये वाला फ़ोन नंबर बताना पड़ेगा, क्योंकि तब भी एक ओटीपी आएगा और ओटीपी देने के बाद ही वैक्सीनेशन का प्रोसेस कंप्लीट होता है। तो ये सारी जानकारी मैंने आपको दे दी है। सबसे बड़ा कन्फ्यूजन ये था कि कमीशन मिलेगा या नहीं मिलेगा, तो ये भी मैंने क्लियर कर दिया। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.